Jyotish Ratan Kendra चैनल पे हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मेरे प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को एक बार फिर प्यार भरा नमस्कार। तो प्रिय साथियों, करेंगे चर्चा आपके साथ आपके अपने मनपसंद कार्यक्रम को लेकर के, जिसका नाम है दैनिक राशिफल। और दैनिक राशिफल की जो ये चर्चा है, जैसा कि आप जानते हैं जो हमारे इस प्रोग्राम को देखते हैं, कि सबसे पहले हम आपको पंचांग के विषय में जानकारी देते हैं। आज भी हम ऐसे ही करने जा रहे हैं। पंचांग के बाद आपसे करेंगे चर्चा आपके दैनिक राशिफल के विषय में। और ये बताना चाहते हैं कि ये पंचांग और आपका दैनिक राशिफल दोनों दिनांक 30 सितंबर सन 2024 दिन सोमवार विक्रम संवत 2081 का है। हिंदी का महीना आश्विन मास चल रहा है, पक्ष चल रहा है कृष्ण पक्ष। तिथि होगी आज त्रयोदशी और नक्षत्र रहेगा मघा प्रातः छह बजकर उन्नीस मिनट तक। उसके पश्चात पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र आरंभ होगा। योग रहेगा शुभ, करण होगा वणिज और राशि होगी सिंह। और चंद्रमा आज भी अपनी मित्र राशि सिंह में ही पूरे दिन करेंगे संचार। राहु काल की जो समय अवधि है वह प्रातः सात बजकर बयालीस मिनट से लेके प्रातः नौ बजकर बारह मिनट तक रहेगी। और अभिजीत मुहूर्त का जो शुभ समय अवधि है वह प्रातः ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर चौंतीस मिनट तक रहने वाला है। इसके अतिरिक्त आज सोम प्रदोष व्रत है, मासिक शिवरात्रि है और त्रयोदशी तिथि का श्राद्ध भी है। तो ये थी जानकारी पंचांग के विषय में। अब आपसे बात करेंगे आपके अपने दैनिक राशिफल को लेकर, जो कि पूरी तरह से ग्रह गोचर की जो इस समय वर्तमान स्थिति है उसी पर यह आधारित है। तो आरंभ करते हैं मेष राशि से, यानी कि जिनका एरीज साइन है। तो प्रिय साथियों, सबसे पहले बताना चाहेंगे वैवाहिक सुखों का पूरा आनंद लेंगे और आपका करियर जो है वो मध्यम परिणामों की प्राप्ति कराने वाला है आज के दिन भी। और जो स्टूडेंट्स हैं उनको, नॉर्मल एजुकेशन लेने वाले स्टूडेंट्स को कुछ आज के दिन बेहतर परिणामों की प्राप्ति का योग बना हुआ है। लेकिन जो हायर स्टडीज़ करने वाले स्टूडेंट्स हैं उनको मेहनत करके ही कुछ अच्छे परिणामों की प्राप्ति हो पाएगी। घर परिवार के सदस्यों के साथ सामान्य रिलेशन बने रहेंगे। शत्रुओं से जरूर, हम बार बार बोल रहे हैं, रोज बोल रहे हैं इस बात बात को मेष राशि के जातकों को कि विरोधियों से, शत्रुओं से आप सावधान रहिएगा। हो सकता है वो आपको कुछ ना कुछ नुकसान पहुंचाने की कोशिश करें या आपके मान सम्मान में कुछ कमी आ जाए, इसके लिए कुछ उनके प्रयास इस दिशा में भी रह सकते हैं। साथियों, उसके लिए उपाय आज के दिन आपको क्या करना चाहिए वो उपाय अब हम आपको बता रहे हैं। तो एक तो आप गले में चांदी की चेन जरूर पहन लें। गले में चांदी की चेन अगर आप पहनेंगे तो स्टूडेंट्स, या चांदी का छल्ला लिटिल फिंगर में आप पहन सकते हैं।
राइट हैंड की, तो भी आपको अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। आगे बात करते हैं वृषभ राशि के जो जातक हैं, यानी कि जिनका टॉरस साइन है। तो साथियों, मैं बताना चाहता हूं कि सुखों में वृद्धि होगी। जो सुखों में कमी चल रही थी, अब उस सुखों में आज के दिन थोड़ा सा आप सुखों का लाभ लेंगे और यह सुख सुविधाओं में आपके वृद्धि के भी संकेत हैं। आपका जो करियर है, जो बहुत ही सामान्य से मध्यम परिणाम आपको प्राप्त करा रहा था, आज के दिन उसमें थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट, सुधार होते हुए भी रिजल्ट्स में आपको दिखाएगा। लाभ में कोई कमी नहीं है, धन के लाभ में धन का लाभ आपको होता रहेगा। और जो धन का संचय करने में थोड़ी समस्या जरूर है, क्योंकि जो धन का लाभ आपको हो रहा है वह लाभ आप पूरा इन्वेस्ट ना करके या इन्वेस्ट कर भी रहे हैं तो जल्दबाजी में ना करें, किसी अच्छे एक्सपर्ट से मिल करके आपको करेंगे तो आपको अच्छा अच्छा रिटर्न हासिल होगा उसका। अगर आप जल्दबाजी में वैसे ही कर देंगे तो उसका नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। वैसे दूसरी बात आपसे ये भी बताना चाहते हैं कि देखिए, जो स्टूडेंट्स हैं, अगर आप अपनी पढ़ाई पर ध्यान नहीं देंगे या कम फोकस रखेंगे तो आपके रिजल्ट्स प्रभावित हो सकते हैं जो नॉर्मल एजुकेशन ले रहे हैं। लेकिन जो एक तरीके से मैं कहूँगा जो हायर स्टडीज़ करने वाले स्टूडेंट्स हैं, उनके परिणामों में आज थोड़ा सुधार होते हुए भी दिखेगा पहले के कंपेरेटिवली। वैवाहिक जीवन सुखद है। संतान की ओर से भी निराशा हो सकती है उनके रिजल्ट्स को देख करके। वैसे शत्रु पक्ष जो है शांत रहेगा और मामा मामी पक्ष से भी कुछ अच्छा समाचार प्राप्त आपको हो सकता है। और अगर आप दूर दराज की यात्राएं कर रहे हैं तो उससे भी लाभ होगा। उपाय आज के दिन आपको क्या करना चाहिए? प्रिय साथियों, मैं यही कहूँगा कि हाथ में एक चांदी का कड़ा अगर आप पहनते हैं सीधे हाथ में, तो इससे आपको अच्छा लाभ होगा। मिथुन राशि की बात कर लेते हैं। मिथुन राशि के जो हमारे जातक हैं, अगर आप, सबसे बड़ी बात यह है कि कुछ समस्याएं आप मिथुन राशि के जातकों के लिए जरूर चल रही हैं, उन्हीं के कारण आपका माइंड भी जो है वो डिस्टर्ब है और थोड़ा सा एक तरीके से मन के अंदर एक निराशा भी कहा जा सकता है, क्योंकि ग्रहों की स्थिति कुछ इतनी पेचीदगी भरी हुई है कि एक तरफ पितृदोष का निर्माण, शनि जो है वो उल्टी चाल चल रहे हैं, दूसरी ओर जो है क्या कहते हैं कुछ दूसरे सूर्य भी जो है वो भी उनकी स्थिति भी अच्छी नहीं है, वो भी राहु से पीड़ित हो गए हैं, बुध भी जो है वो अस्त हैं। तो यहाँ पर कुछ ऐसी स्थिति बन रही है कि थोड़ा सा ग्रहों का स्थिति कमज़ोर है, उसी के कारण आपको रिजल्ट्स पूरे अच्छी मात्रा में अच्छे ढंग से नहीं मिल पा रहे हैं, उनके अच्छे परिणाम प्राप्त नहीं हो पा रहे हैं। तो यहाँ पर जैसे कि आपका करियर की बात कर लेते हैं तो करियर में भी थोड़ी समस्याएं हैं, बन रही बनी हुई हैं, लगातार बनी हुई हैं। लेकिन अगर मैं बात करूं आपके धन के इनकम की, तो उसमें निश्चित रूप से इम्प्रूवमेंट होते हुए दिख रहा हूँ, बिल्कुल देख रहा हूँ मैं आपको धन के आगमन में, धन के लाभ में वृद्धि के संकेत हैं।
और जो नॉर्मल एजुकेशन लेने वाले स्टूडेंट्स हैं उनको भी अपने पढ़ाई से संबंधित अच्छे परिणामों की प्राप्ति के योग हैं। हायर स्टडीज़ करने वालों को मध्यम परिणामों की प्राप्ति के योग बन रहे हैं। लेकिन पराक्रम में कमी है। पराक्रम में काफ़ी कमी होने के कारण आप अगर मेहनत नहीं कर पा रहे हैं, मेहनत नहीं करेंगे तो आपका भाग्य भी आपका एक तरीके से उसमें भी कमजोरी रहेगी। भाग्य का भी पूरा सपोर्ट आपको नहीं मिल पाएगा। और जो धन का संचय है, धन का संचय तो आप करेंगे, लेकिन जितनी मात्रा में होना चाहिए, जिस ढंग से होना चाहिए, उसमें कुछ कमी अवश्य रहेगी। तो साथियों, उपाय क्या करें? उपाय एक तो आपको करना है हनुमान स्तोत्र का पाठ। हनुमान स्तोत्र का पाठ करें, सूर्यदेव को जल दें प्रातःकाल, और ओम ह्राम ह्रीम ह्रौम से सूर्याय नमः इस मंत्र की भी एक माला मनी मन जल देते समय सूर्यदेव को आपको करना है और हनुमान स्तोत्र का पाठ करें आप, तो आपकी काफ़ी समस्याएं दूर होंगी। और हनुमान स्तोत्र का पाठ करके आपको ये भी करना है कि अगर बंद बंदरों को आप गुड़ और चना खिला सकते हैं तो इससे आपके और भी संकट दूर होंगे। और नियमित रूप से खिलाएं बंदरों को गुड़ और चना। आगे बात करते हैं कर्क राशि के जो जातक हैं, जिनका कि कैंसर साइन है। तो साथियों, बताना चाहते हैं कि देखिए, आपके घर परिवार के सदस्यों के साथ जो भी तनातनी चल रही थी या है, उसमें निश्चित रूप से कुछ ना कुछ सुधार होगा। उससे आपको आपका मन भी प्रसन्न होगा वो सब चीज़ों को देख के कि चलो भाई, पहले के मुकाबले काफ़ी चीज़ें जो हैं वो बेहतर हुई हैं परिवार के सदस्यों के साथ। लेकिन कहीं ना कहीं अभी भी कुछ ना कुछ बातों को लेकर के, चीज़ों को लेकर के विवाद रह सकता है। पूरी तरह से तो नहीं, लेकिन हाँ, काफ़ी हद तक चीज़ें आप सुधार सकते हैं उनके साथ मिल बैठ के, परिजनों के साथ। हाँ, आपका जो पराक्रम है, पराक्रम जो है वो प्रभावित हो रहा है और एनर्जी लेवल में कमी देख रहे हैं। छोटी दूरी की यात्राएं बिल्कुल ना करें, बिल्कुल भी। एक तरीके से मैं तो यही कहूँगा साथियों कि आप अभी ना तो लॉन्ग डिस्टेंस जर्नी करें ना शॉर्ट डिस्टेंस करें। अभी ग्रह आपको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, अन्यथा परेशानियों का सामना ही करना पड़ेगा। और अपने करियर में भी जितनी मेहनत आप कर रहे हैं उसके अनुसार आपको परिणामों की प्राप्ति नहीं हो पाएगी, यानी कि मेहनत बहुत अधिक करनी पड़ेगी, परिणाम बहुत सामान्य रूप से प्राप्त होंगे सीमित मात्रा में। वैसे एजुकेशन सेक्टर में जो बच्चे पढ़, मतलब जो एजुकेशन में है, नॉर्मल एजुकेशन में है जो स्टूडेंट्स, उनको बहुत अच्छे परिणामों की प्राप्ति होने के योग हैं। और अगर हायर स्टडीज़ करने वाले स्टूडेंट्स भी चाहते हैं कि उनको भी अच्छे परिणामों की प्राप्ति हो, तो फिर हम आपको उपाय जो दे रहे हैं वो उपाय आप करें। भगवान शंकर जी के ऊपर शुद्ध जल में थोड़ा गंगा जल मिला करके उनका अभिषेक करें शिवलिंग का, और ऊपर से काले तिल बाद में आपको चढ़ाने हैं। और वहीं बैठ करके ओम सोम सोमाय नमः, ओम राम राहवे नमः और ओम नमः शिवाय, इन तीनों मंत्रों की एक एक माला वहीं बैठ करके आपको करनी है। धूप दीप भी करना है प्रभु के श्री चरणों में बैठ के, तो आपकी सारी कष्ट दूर होंगे। साथियों, वैवाहिक सुखों में भी फिर वृद्धि होगी आपके।
आगे बात करते हैं सिंह राशि के जो जातक हैं, जिनका कि लियो साइन है। तो प्रिय साथियों, जिनका लियो साइन बनता है उनके लिए बताएंगे कि आज आपका मन कुछ हद तक तो एक तरीके से प्रसन्न भी रहेगा और कुछ चीज़ों को देख करके आप कुछ हद तक संतुष्ट भी रहेंगे। तो ये चीज़ जो है, और दूर दराज की यात्राएं अगर करनी पड़ती हैं या करने की प्लानिंग है या आप निकल पड़े हैं यात्रा पर, तो मैं बताना चाहूँगा ये मध्यम परिणाम देगी आपको ये यात्रा। लेकिन अगर आप शॉर्ट डिस्टेंस जर्नी करना चाहते हैं या कर, उस पर निकल रहे हैं, इससे आपको अच्छा लाभ मिलेगा, यात्रा भी सुखद रहेगी, छोटे भाई बहनों का भी सहयोग और प्यार प्राप्त करेंगे। साथियों, जहां तक धन के आगमन का प्रश्न है, तो धन का आगमन तो अभी थोड़ी सीमित मात्रा में ही है, उसमें उसमें भी कुछ रुकावट है जो महसूस कर रहे हैं हम। लेकिन हाँ, उपाय करने से धन के लाभ में वृद्धि हो सकती है। उसके लिए आप करें गणेश स्तोत्र का पाठ, गणेश स्तोत्र का पाठ, गणपति जी की आरती, तो आपकी ऊपर माँ लक्ष्मी जी की कृपा स्वतः ही होगी। और जब आप ये करेंगे तो घर परिवार के जो सदस्य हैं उनके साथ भी रिलेशन जो है वो इम्प्रूव करेंगे। और माँ दुर्गा चालीसा का पाठ और माँ दुर्गा जी की आरती भी अवश्य करें, उससे भी आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स प्राप्त होंगे। और सुख सुविधाएं तो आपके लिए उपलब्ध हैं, उनका तो आप लाभ ले रहे हैं। लेकिन प्रिय साथियों, सुख सुविधाएं ठीक है अपनी जगह पर, लेकिन जो स्टूडेंट्स हैं अगर वो भी ये चाहते हैं कि अच्छे परिणामों की प्राप्ति हो आपको, तो आज पीपल के जल पर, पीपल के पेड़ पर आप जल चढ़ाएं दिन में, और संध्या के समय जाकर के वहाँ पर देसी घी का दीपक जला दें पीपल के वृक्ष पे, तो उससे आपके जो परेशानियां हैं जो आ रही हैं एजुकेशन में वो दूर होंगी। और जो हायर स्टडीज़ करने वाले स्टूडेंट्स हैं उनको नॉर्मल रिजल्ट्स मिल रहे हैं, मिलते रहेंगे। वैवाहिक जीवन भी एक तरीके से मैं कहूँगा सामान्य से मध्यम रिजल्ट्स की प्राप्ति के योग है। आगे बात करते हैं जो कन्या राशि के जातक हैं, जिनका कि विर्गो साइन बनता है। तो प्रिय साथियों, जो जिनका कन्या राशि है उन जातकों के द्वादश भाव में चंद्रमा के होने से मैं कह सकता हूं कि आप अगर दूर दराज की यात्राओं पर निकल रहे हैं या करने की प्लानिंग रखते हैं आज के दिन, तो वह आपको मध्यम परिणाम जरूर देगी, सुखद परिणाम। और ये यात्रा जो है आपके कार्यों के सिलसिले में भी हो सकती है, ऑफिशियली टूर जिसको कहते हैं, ऑफिशियल टूर, उसको लेकर के भी हो सकती है। लेकिन जहाँ तक आपके कार्य क्षेत्र का प्रश्न है, आपके करियर का प्रश्न है, तो साथियों मैं बताना चाहूँगा कि मेहनत बहुत अधिक करनी पड़ेगी और अगर आप उपाय करेंगे जो हम आपको देंगे तो तो आपको कुछ और बेहतर रिजल्ट्स प्राप्त हो जाएंगे, अन्यथा मेहनत अधिक करनी पड़ेगी और रिजल्ट्स उसके मुकाबले में, उसके अनुपात में नहीं मिल पाएंगे, जिससे कि आपको थोड़ी बहुत निराशा भी रह सकती है। इनकम की बात कर लेते हैं तो धन का लाभ तो आपको मुझे दिख रहा है होते हुए अच्छी मात्रा में, लेकिन धन का खर्च भी कहीं उससे अधिक आप लिस्ट बना के बैठे होंगे कि मेरा खर्च यहाँ पर मुझे करना है यहाँ। लेकिन साथियों बस ध्यान इस बात का रहे कि आपका बजट ना बिगड़े, खर्च उसी हिसाब से कीजिएगा।
मान सम्मान में भी कमी के योग बन रहे हैं, तो अपने कार्य क्षेत्र में किसी के साथ भी या अपने जीवन साथी के साथ भी कहीं पर भी हैं आप, किसी के साथ भी वाद विवाद में ना पड़ें। वाद विवाद जैसी होने की स्थिति में वहाँ से आप अपने आप को दूर कर लें। घर परिवार के सदस्य हो गए, घर के बड़े बुजुर्ग हो गए, उनके साथ रिलेशन बहुत अच्छे रहने वाले हैं, उनके साथ कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। स्टूडेंट जो नॉर्मल एजुकेशन ले रहे हैं कन्या राशि के या हायर स्टडीज़ कर रहे हैं, उनके लिए जितनी मेहनत करेंगे उसके अनुसार थोड़े परिणाम जो प्राप्त होंगे वो नीचे लेवल पे होंगे, कम होंगे। वैवाहिक जीवन में भी तनाव रहने वाला है कन्या राशि के जातकों के लिए। तो वैवाहिक जीवन अगर आप अपना सुखद देखना चाहते हैं तो मैं आपको एक उपाय, वैसे तो ये उपाय सारी चीज़ों के लिए है, सभी चीज़ों के लिए, अगर यही अकेला उपाय आप कर लेते हैं कन्या राशि के जातक तो आपका वैवाहिक जीवन भी सुखद होगा। और उपाय क्या है, इस मंत्र का 21 बार आपको जाप करना है और माता की जोत जला के फिर लौंग के जोड़े से उसमें भोग लगाना है माता को। क्या है, ओम सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। 21 बार लगातार करें, रोज करें, वैवाहिक जीवनों में सुधार होगा आपके। बाकी जो जीवन से जुड़ी हुई समस्याएं वो भी दूर होंगी। अब आगे बात करते हैं जो हमारे तुला राशि के जातक हैं, यानी कि जिनका लिब्रा साइन है। तो प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहता हूं कि जो हमारे आप लिब्रा साइन के जातक हैं, आपके लिए धन के लाभ में वृद्धि के योग बने हुए हैं आज के दिन, यानी कि जितना लाभ आपको अब तक था या उसमें कमी थी, कहीं ना कहीं उसमें सुधार धन के लाभ में। इसके अलावा मित्रों से भी आप कुछ ना कुछ सहयोग की अपेक्षा कर सकते हैं। साथियों, जो स्टूडेंट्स हैं जिनको अपनी पढ़ाई को लेकर के थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ रही थी अधिक, तब जाकर के कुछ मध्यम परिणाम प्राप्त हो रहे थे, तो अब आपको थोड़ा सा अगर मेहनत करेंगे, अपनी पढ़ाई पर ध्यान देंगे तो और बेहतर परिणाम प्राप्त कर पाएंगे स्टूडेंट्स जो नॉर्मल एजुकेशन ले रहे हैं। साथियों, हायर स्टडीज़ करने वाले स्टूडेंट्स को तो अभी मेहनत के उपरांत भी सामान्य परिणामों की प्राप्ति के ही योग दिख रहे हैं। घर परिवार के सदस्यों के साथ बहुत अच्छा संबंध रहेगा और जैसा मैंने कहा कि धन के लाभ में वृद्धि के संकेत हैं, तो आप अपने धन का कहीं अच्छी जगह पर इन्वेस्टमेंट करके भी उसका अच्छा रिटर्न हासिल कर सकते हैं। ऐसे भी योग आपके चार्ट में बन रहे हैं। वैसे काफ़ी रोमांटिक मूड में रहेंगे और अपने जीवन साथी के प्रति भी काफ़ी रोमांटिक रहेंगे और उनके साथ अपने इस रोमांस के जो पल हैं इसका आनंद आप लेने वाले हैं। प्रिय साथियों, थोड़ा सा शत्रुओं से सावधान जरूर रहिए, विरोधियों से सावधान रहिए। हो सकता है कि वो आपके एक तरीके से प्रोग्रेस को देख करके या जो आप अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं उसको देख करके थोड़ी जेलस फील कर सकते हैं और आपको कहीं ना कहीं नीचा दिखाने की कोशिश भी उनकी रह सकती है। तो इसलिए, लेकिन यहाँ पर मैं एक बात और कहूँगा कि थोड़ा सा जो भी आप धन है, जो कमाई हो रही है आपकी, जो इनकम के रूप में, उसको मित्रों के ऊपर ना उड़ाएं ज़्यादा, इस बात का ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर खर्च की भी अधिकता लग रही है। तो इस बात का ध्यान आप जरूर रखेंगे, ऐसा हम आशा करते हैं।
साथियों, उपाय आज के दिन आपको क्या करना चाहिए? तो बरगद के पेड़ पर जाकर के आपको जल चढ़ाना करके जो मिट्टी गीली होगी उससे तिलक कराएं अपने ऊपर। ये उपाय आपको करना है, इससे आपको अच्छे रिजल्ट्स प्राप्त होंगे। बात करेंगे वृश्चिक राशि के जातकों को लेकर के, जिनका कि स्कॉर्पियो साइन है। तो प्रिय साथियों, जिनका स्कॉर्पियो साइन बनता है उनके लिए बताना चाहेंगे कि आज आपको अपने करियर में भी कुछ बेहतर और, और दिन की अपेक्षाकृत आज कुछ और बेहतर परिणाम प्राप्त होने की संभावना से हम इनकार नहीं कर सकते। अच्छी संभावना बन रही है। हालांकि ये थोड़ा रुक रुक करके हो सकते हैं या थोड़ा डिले हो सकता है, लेकिन अच्छे परिणाम मिलना तय है, ये तो हम कह सकते हैं। वैसे भाग्य का भी साथ आपको सामान्य से मध्यम रूप में मिलने वाला है आज के दिन, और हायर स्टडीज़ करने वाले स्टूडेंट्स को भी मध्यम या मध्यम से थोड़ा सा ऊपर रिजल्ट्स प्राप्त हो सकते हैं अपनी एजुकेशन में। जो नॉर्मल एजुकेशन ले रहे हैं स्टूडेंट्स वृश्चिक राशि के, उनको थोड़ी समस्याएं मैं देख पा रहा हूं उनकी पढ़ाई से रिलेटेड या उनके रिजल्ट्स प्राप्ति को लेकर के यहाँ समस्याएं दिख रही हैं। वो उपाय हम आपको देंगे। वैवाहिक जीवन में भी कोई विशेष प्रॉब्लम नहीं दिखती है, बस थोड़ा जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान आपको रखना होगा, अपने भी स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा। प्रिय साथियों, अपने स्वास्थ्य का तो ध्यान आप रखेंगे ही, जीवन साथी के का भी रखिएगा अपने साथी का ध्यान, लेकिन घर परिवार के सदस्यों के साथ थोड़ा सा तालमेल बैठाने में कमी दिख रही है। वैसे उपाय आपको क्या करना चाहिए? अगर आप चाहते हैं कि सभी क्षेत्रों में आपको कुछ अच्छे और बेहतर रिजल्ट्स मिलें कुल मिलाकर के, तो सबसे पहला तो हनुमान जी की पूजा बिल्कुल आपको छोड़नी नहीं है। हनुमान जी की भक्ति कीजिए और मंगल स्तोत्र का पाठ आप नियमित रूप से करें। हनुमान जी की प्रतिमा के सामने सरसों के तेल का एक दीपक जलाएं और वहीं पर बैठ करके आप हनुमान स्तोत्र का पाठ करें या मंगल स्तोत्र का पाठ करें, दोनों में से कोई भी आप कर सकते हैं, नियमित रूप से करें तो इसके बड़े अच्छे रिजल्ट्स आपको प्राप्त होंगे। और सूर्य देव की भी पूजा आपको अवश्य करनी है। आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ चाहे दस ही मिनट करना है प्रातःकाल स्नान आदि से निवृत्त होकर के, तो आपको सभी फील्ड्स में बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। आगे बात करते हैं धनु राशि के जो जातक हैं उनके विषय में। तो साथियों, धनु राशि के जो जातक हैं, आज के दिन आपको आपके भाग्य में वृद्धि होती हुई दिखाई दे रही है। हमें भाग्य निश्चित रूप से आपका और दिन की अपेक्षाकृत अधिक आपको सपोर्ट कर रहा है, और भाग्य के ही कारण जो आपके करियर में इतनी समस्याएं आपके सामने हैं, तो वहाँ पर कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो जिनका बिगड़ने का आपको डर बराबर बना हुआ है कि भाई करियर में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बिगड़ ना जाएं या बिगड़ने का डर बना हुआ है कि अगर बिगड़ गई तो क्या होगा, तो वहाँ पर जाकर आज कहीं ना कहीं आपका जो भाग्य है वो आपके सपोर्ट दे रहा है आपके लिए, और उसके कारण चीज़ें जो हैं वो बिगड़ने से रोक रहा है।
मैं ये नहीं कह रहा कि टेंशन कम हो जाएगी, समस्याएं कम हो जाएंगी, लेकिन जो परिस्थितियां बिगड़ रही हैं या चीज़ें बिगड़ने वाली हैं उनको कहीं ना कहीं आपका भाग्य जो है वो उन चीज़ों को रोकेगा बिगड़ने से। इनकम आपको बहुत अच्छी ढंग से हो रही है, मित्रों का भी सहयोग आपको बराबर प्राप्त होगा और जो स्टूडेंट्स हैं नॉर्मल एजुकेशन ले रहे हैं वो भी बहुत अच्छी पढ़ाई में अपने रिजल्ट्स लेकर के आ रहे हैं और हायर स्टडीज़ वाले भी स्टूडेंट्स अच्छे परिणामों की प्राप्ति कर पा रहे हैं आज के दिन। मैं आपको बताना चाहूँगा कि घर परिवार के सदस्य हों चाहे घर के बड़े बुजुर्ग हों, उनके साथ सामान्य से मध्यम रिलेशन आप आपके रह पाएंगे। खान पीन का जरूर ध्यान रखें, वरना पेट से संबंधित व्याधियां आपको परेशान कर सकती हैं। दूर दराज की यात्राएं आपके लिए लाभकारी रहेंगी अगर आप करते हैं। उपाय आज के दिन आपको क्या करना है, तो भगवान शंकर जी के शिवलिंग पर आप जल में कच्चा दूध मिला लें, गाय का हो तो और भी अच्छा, यानी कि पंचामृत बना करके अगर पंचामृत से भगवान शंकर जी के शिवलिंग का अभिषेक आप करते हैं, साथ में इस मंत्र का भी जाप करते हैं, ओम श्रीम श्रीम चंद्रमसे नमः, इस मंत्र का भी एक माला करें, आपके सारे कष्ट दूर होंगे। बात करेंगे मकर राशि के जातकों के लेकर के, यानी कि जिनका कैप्रिकॉर्न साइन बनता है। प्रिय साथियों, बताना चाहूँगा कि आज के दिन घर के जो बड़े बुजुर्ग हैं, निश्चित रूप से अगर कोई पहले से उनको आपसे कोई शिकायत रही है तो आज के दिन वो शिकायत दूर होगी और कुछ बेहतर अंडरस्टैंडिंग आपकी अपने घर के बड़ों के साथ बनेगी और कहीं ना कहीं जो घर परिवार के सदस्यों के साथ थोड़ा सा तनातनी या तनाव, टेंशन ये था, उसमें भी कुछ ना कुछ कमी होते हुए आप महसूस करेंगे, देखेंगे। लेकिन भाग्य का जो सपोर्ट है उसमें अभी रुकावट है, उसके लिए उपाय हम आपको देने जा रहे हैं, वो उपाय आप जरूर करें, उससे लाभ मिलेगा। हायर स्टडीज़ करने वाले स्टूडेंट्स के लिए भी परेशानियां बनी हुई हैं अपनी एजुकेशन से संबंधित या रिजल्ट्स प्राप्ति से संबंधित। इसी प्रकार से मैं बताना चाहूँगा कि जो हमारे नॉर्मल एजुकेशन लेने वाले स्टूडेंट्स हैं उनको भी अधिक प्रयास करने के ही उपरांत कुछ सामान्य परिणाम मुश्किल से प्राप्त हो सकेंगे। वैसे धन का आगमन पूर्ण रूप से बना रहेगा, धन का लाभ बना रहेगा, मित्रों का सहयोग प्राप्त करेंगे, बड़े भाई बहनों का भी सहयोग प्राप्त कर रहे हैं मकर राशि के जातक, और अपने धन का सेविंग या इन्वेस्टमेंट भी सामान्य से मध्यम रूप से जो भी करेंगे उसका अच्छा लाभ आपको हो पाएगा, लाभ के रूप में अच्छा रिटर्न मिल पाएगा। प्रिय साथियों, करियर में कुछ अच्छे परिणाम आपको आज के दिन भी प्राप्त होने जा रहे हैं। रिजल्ट्स अच्छे प्राप्त करेंगे आज के दिन और सुख सुविधाओं का भी लाभ मिलने जा रहा है, बावजूद इसके कि आपके पराक्रम में कमी रहेगी। साथियों, उपाय आज के दिन आपको क्या करना चाहिए, तो उपाय मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप छोटी-छोटी कन्याओं को, यानी कि जो छः वर्ष से नौ वर्ष के बीच की कन्या है, उनको आप दूध, दही या सफ़ेद मिठाई ये आप खिलाएं, पिलाएं और सफ़ेद वस्त्र के नाम पर बेशक चाहे आप एक रुमाल ही दें वाइट, उनको दान में दें। इससे आपके, मैं कहूँगा कि रोग भी दूर होंगे, वैवाहिक जीवन में भी सुख, सुख प्राप्त करेंगे और वैवाहिक जीवन में जो आपका जीवन साथी है उसको भी स्वास्थ्य में सुधार होते हुए आपको महसूस होगा। <clears throat> ये उपाय आपके लिए बड़े लाभकारी रहेगा, ये करिएगा आप। आगे बात करते हैं कुंभ राशि के जो जातक हैं, जिनका कि एक्वेरियस साइन बनता है। प्रिय साथियों, आपके चार्ट में सेवेंथ हाउस में अपनी मित्र राशि सिंह में चंद्रमा बैठ करके आपके वैवाहिक जीवन को भी सुधार रहे हैं, उसमें भी आपके सुखों में वृद्धि कर रहे हैं। यदि आप किसी पार्टनर के, के साथ पार्टनरशिप में कोई काम कर रहे हैं तो वहाँ पर भी आज निश्चित रूप से कुछ अच्छे परिणाम आपके सामने आने वाले हैं। और भाई करियर तो आपका अच्छी दिशा में चल ही रहा है, उसमें तो कहने वाली कोई बात है ही नहीं हाल फिलहाल। लेकिन हाँ, धन के आगमन में जरूर कुछ ना कुछ कमी के संकेत मिल रहे हैं। तो धन अभी या तो ये कहा जा सकता है कि एक साथ आपको प्राप्त हो, लेकिन अभी तो फिलहाल धन के आगमन में कमी है। तो धन के आगमन में कमी ना रहे, माँ लक्ष्मी जी की कृपा आपके ऊपर बनी रहे, उसके लिए भगवान विष्णु जी की पूजा करें और भगवान विष्णु जी के श्री चरणों में आप केसर का तिलक करें भगवान विष्णु जी की मूर्ति पर, माँ लक्ष्मी जी की भी पूजा साथ में करें और आप खीर का भोग लगाएं माँ लक्ष्मी जी को और भगवान विष्णु जी को। और वहीं बैठ करके ओम या देवी सर्वभूतेषु लक्ष्मी रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः, इस मंत्र की एक माला और एक माला करें आप ओम नमो भगवते श्री वासुदेवाय, इस मंत्र की। आपके ऊपर माँ लक्ष्मी जी की कृपा बनेगी। नंबर एक, जो दूसरे भी और रुके हुए कार्य हैं वो भी समय पर पूरे होंगे। और आपका जो एक तरीके से अगर आप वैवाहिक जीवन भी सुखद चाहते हैं तो मैं ये ही कहूँगा कि सूर्य देव की भी पूजा करें। सुबह को प्रातःकाल उनको जल अर्पित करें तांबे के पात्र से, तो उससे भी आपको बहुत लाभ की प्राप्ति होगी। अब आगे बात करते हैं अंत में मीन राशि के जो हमारे जातक हैं जिनका पाइसेस असेंडेंट है। तो प्रिय साथियों, सबसे पहली बात तो ये कि जो आपके मीन राशि के जातकों के वैवाहिक जीवन में जो तकलीफें हैं, परेशानियां हैं, सुखों में कमी है, वो तो हम देख ही रहे हैं ग्रहों की स्थिति के कारण। इसके साथ साथ करियर में भी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। ऐसा नहीं है कि वहाँ पर परेशानियाँ कम हैं, वहाँ पर भी हैं। तो मैं समझ सकता हूँ कि आप मीन जो राशि के जातक हैं, बस इतना ज़रूर है, मैं बार बार यही बोलता हूँ जब भी मीन राशि की बात करता हूँ कि गुरु बृहस्पति के कारण आपका भाग्य आपको सपोर्ट कर रहा है। इतनी सब कुछ समस्याएँ होते हुए भी सबसे बड़ी बात यह है कि आपको कोई नुकसान नहीं हो पा रहा है, और इसीलिए नहीं हो पा रहा है क्योंकि बृहस्पति के कारण भाग्य को सपोर्ट मिल रहा है। भाग्य के कारण चीज़ें बची हुई हैं और बची रहेंगी। उन चीज़ों को लेकर के आप बिल्कुल परेशान ना हो। अगर आप कुछ परेशान हैं या कुछ चिंतित हैं तो वो व्यर्थ है करना, उसको छोड़ दीजिए। साथियों, मैं आपसे इतना भी बताना चाहूँगा कि इनकम भी आपको सामान्य से मध्यम हो रही है, आपके नीड्स फुलफिल हो रही हैं पैसे से संबंधित, तो वो होती रहेंगी। खर्च बेशक, बेशक चाहे अधिक मात्रा में है, लेकिन थोड़ा सा संयम से काम लें और खर्च भी थोड़ा सोच समझ के करेंगे तो ऐसी बात नहीं है, चीज़ें सही रहेंगी।
वैसे शत्रु विरोधी शांत रहेंगे, रोग भी शांत रहेंगे किसी हद तक, किसी हद तक तो वो, लेकिन स्टूडेंट्स जो है नॉर्मल एजुकेशन वाले, उनको अपनी पढ़ाई से रिलेटेड थोड़ी सी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन उसके ठीक विपरीत जो हमारे हायर स्टडीज़ करने वाले स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए अच्छे परिणामों की प्राप्ति के योग बने हुए हैं। प्रा-, प्रा-, प्रिय साथियों, सबसे पहला कार्य है कि आप गौ माता को गुड़ और अनाज या आटा ये खिलाएं अपने हाथों से। पहला कार्य है तो ये करें ताकि आपके रोग शांत हों, मान सम्मान में कमी ना आने पाए। और ओम पिता पर ओम घृणी सूर्याय नमः, इसकी एक माला प्रातःकाल स्नान आदि से निवृत्त होकर के जरूर कर लें और अपने पिता के चरण छू करके उनका आशीर्वाद प्रातःकाल उठते ही लें। और इसके अतिरिक्त जो दूसरा उपाय आपको करना है वो करना है माँ चंडी का स्तोत्र का पाठ। माँ चंडी का स्तोत्र का पाठ करेंगे तो सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। तो ये था प्रिय साथियों, आप मेष राशि से लेकर मीन राशि तक सभी 12 राशियों के जातकों का दैनिक राशिफल। ये था दिनांक 30 सितंबर सन 2024, दिन सोमवार, विक्रम संवत 2081 का। और हमने इस दैनिक राशिफल के माध्यम से आप सभी को लेकर के मेष राशि से मीन राशि तक ये बताने की कोशिश की है कि आपका आज का दिन कैसा जाने वाला है। तो साथियों, अगर आप जो हमारे द्वारा बताए गए उपाय हैं उनको भी करते हैं तो आप अपने दिन को और श्रेष्ठ बना सकते हैं। तो हम समझते हैं कि ये चर्चा या वीडियो आपको पसंद आया होगा दैनिक राशिफल से संबंधित, और अगर पसंद आया है तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में अगर आप इस वीडियो को दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करेंगे तो वे लोग भी जानकारी का अच्छा लाभ ले सकेंगे। और यदि आप चाहते हैं आने वाले दिनों में जो भी वीडियोस हमारे एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर बनते हैं वे भी सब समय रहते आप तक पहुंच सकें और आप उनका लाभ ले सकें, तो फिर आप बेल आइकन ज़रूर दबाएं। प्रिय साथियों, अब हम अपने इस कार्यक्रम का करेंगे यहाँ समापन और अपने आप सभी प्रिय दर्शक गणों से लेंगे इजाज़त। तो आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।